Hi everyone, welcome back. इस लेक्चर में हम लोग एक रियल वर्ल्ड प्रोग्राम से स्टैटिक वेरिएबल को अच्छे से समझेंगे। तो चलिए प्रोग्राम बनाते हैं। हम लोग गूगल पे आ जाते हैं और देखते हैं। एक ये देखिए गूगल कार, यहाँ पे महिंद्रा कार नेम इमेजेस में जाते हैं। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये हमारे पास महिंद्रा का काफ़ी सारे मॉडल हैं। एक थार है, बोलेरो है, एक्सयूवी है, स्कॉर्पियो है। तो ये सब महिंद्रा के अलग-अलग फोर व्हीलर्स हैं और उनके नेम हैं। तो ये हमको बस ऐसे ही दिखाना था ताकि मैं आगे जो प्रोग्राम बनाऊँ आपको समझ में आए। अब हम लोग क्या करेंगे, एक यहाँ पे क्लास क्रिएट करेंगे, क्लास महिंद्रा। जो महिंद्रा कंपनी है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कार क्रिएट करती है, उस कंपनी को हम लोग यहाँ पे क्लास कंसीडर कर लिया है कि वो एक क्लास है। और इसके जितने भी ब्रांड हैं, जैसे थार हो गया, महिंद्रा तो एक खुद में ब्रांड है, इसके जितने भी मॉडल हैं कह सकते हैं, जैसे थार हो गया, स्कॉर्पियो हो गया और एक्सयूवी हो गया, ये सारे ऑब्जेक्ट हो गए। तो हम लोग यहाँ पे एक पहले मेन मेथड बनाते हैं। तो ये हमारा मेन मेथड हो गया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग इंस्टेंस वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे सारे ऑब्जेक्ट के लिए। तो देखा जाए तो हर जो भी थार होगा तो थार का नेम होगा, प्राइस होगा, इंजन नेम होगा, सब कुछ होता है। तो हम लोग बहुत कम ही यहाँ पे वेरिएबल लेंगे। एक लेते हैं सबसे पहले स्ट्रिंग नेम और एक हम लोग प्राइस लेते हैं। तो यहीं पे सोचने वाला बात है कि हम लोग यहाँ पे स्ट्रिंग जो लिया, ये एक इंस्टेंस वेरिएबल ले लिया। क्यों लिया सोच सकते हैं, क्योंकि इस नेम जो है ऑब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट वेरी करेगा। क्योंकि हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट, एक हमारे पास थार है, एक हमारे पास स्कॉर्पियो है, एक हमारे पास एक्सयूवी है, और यहाँ पे प्राइस भी वेरी करेगा। तो हम लोग ने इंस्टेंस वेरिएबल ले लिया। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो Mahindra OBJ one equal to new Mahindra, ये ऑब्जेक्ट बन गया। इसका मतलब कि हमारे कंपनी में, महिंद्रा कंपनी में एक मॉडल तैयार हो गया है नया कुछ थार स्कॉर्पियो के अलावा। अब उसका हमको नेमिंग कन्वेंशन करना है। तो ओबीजे वन डॉट लिखेंगे नेम इक्वल टू उसका नेम जो भी होगा यहाँ पे लिखेंगे। तो अभी हम लोग बस देखते हैं कि सपोज करो कि थार ही कंपनी ने बनाया है तो थार लिख दिए। फिर O B J one dot price equal to one seven.
ये दो चीज़ हो गया। यहाँ पे लिखते हैं S Y S T M system dot out dot print L N. यहाँ पे O B J one dot name और इस लाइन को कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं और इसका प्राइस, और थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करते हैं ताकि हमें पता चले। तो यहाँ पे लिखते हैं नेम, कॉन्कैटिनेट कर देते हैं, यहाँ पे लिखते हैं प्राइस, इसको भी कॉन्कैटिनेट करते हैं, स्पेस क्रिएट करते हैं इस तरीके से। तो अब यहाँ पे ये जो आप देखेंगे, ये हटा देते हैं। तो मैंने ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट किया महिंद्रा, एक ऑब्जेक्ट, और उसका नेम रखा थार और उसका प्राइस, मतलब कंपनी ने एक गाड़ी बनाई, उसका नेम दी, नेमिंग कन्वेंशन किया, उसका प्राइस रखा और हम उसको प्रिंट करेंगे। ठीक है, सेव करते हैं प्रोग्राम को। तो मैं यूट्यूब के अंदर महिंद्रा जावा से सेव करते हैं और आ जाते हैं अपने E drive C D space YouTube C L S, इसको बड़ा कर लेते हैं। यहाँ पे लिखेंगे Java Mahindra Java C Mahindra dot Java. कुछ गड़बड़ हुआ है, int can not be convert to string. I think price यहाँ पे स्ट्रिंग दे दिया है मैंने, यहाँ पे आप इंट ले लेना। सेव करते हैं और यहाँ पे डबल कोट भी देके यूज़ कर सकते थे, ऐसा कोई दिक्कत नहीं था, मैंने बट चेंज कर दिया क्योंकि प्राइस हमेशा इंटीजर होता है। फिर से कंपाइल करेंगे जावा महिंद्रा, तो ये देखो आप नेम थार प्राइस इतना आ रहा है। अगर एक और ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो ये सारा चीज़ को हम लोग कॉपी करेंगे तो बस ऑब्जेक्ट का नेम चेंज कर देंगे। तो ये देखो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद ऑब्जेक्ट नेम यहाँ पे टू कर दे रहे हैं जहाँ जहाँ वन था। चीज़ और यहाँ पे एक लाइनिंग देते हैं ताकि बाउंड्री देने से समझ में आएगा कि दो अलग-अलग मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। ठीक है, सेव करते हैं, रन करेंगे। तो ये देखो पहला हमारे पास आ रहा है नेम थार प्राइस इतना, दूसरा नेम थार ही आ रहा है क्योंकि वैल्यू मैंने चेंज नहीं किया है। तो आप चेंज कर दो यहाँ पे स्कॉर्पियो, ये हो गया। सेव करेंगे, रन करेंगे।
तो यहाँ पे दो हमारे महिंद्रा कंपनी ने फोर व्हीलर मैन्युफैक्चर कर दिया और उसका जो प्राइस था, नेमिंग कन्वेंशन था, कर दिया है। बट यहाँ पे देखो कि अब तो जो गाड़ी है उसका लोगो भी देना होता है या ब्रांड भी देना रहता है। तो अब जो थार है वो भी एक सेम ब्रांड की है, महिंद्रा कंपनी की ही है, और स्कॉर्पियो भी है जो महिंद्रा कंपनी के भी है। और एक और ऑब्जेक्ट थ्री बनाते हैं, जैसे किसी दूसरा मतलब कोई गाड़ी मैन्युफैक्चर करता है कंपनी, तो वो भी महिंद्रा ही कंपनी का है। मतलब सारे मतलब सारे जो फोर व्हीलर आएँगे, सो मैन्युफैक्चरिंग अगर महिंद्रा कर रहा है तो ब्रांड भी उसका महिंद्रा ही होगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस टाइप के वेरिएबल को हम लोग क्या करेंगे, स्टैटिक डिक्लेयर कर देंगे। तो हम लोग क्या लिखेंगे, static brand, sorry static string brand, यहाँ पे इस तरीके से ब्रांड दे देंगे। और सपोज करो कि यहाँ पे हमें ब्रांड यूज करना है, तो देखो सबसे पहला ये होगा कि अगर यहाँ पे स्टैटिक को थोड़ी देर के लिए हटा देते हैं, हटा देते हैं तो ये इंस्टेंस वेरिएबल हो गया। तो उसके लिए हर एक ऑब्जेक्ट के लिए सबसे पहले तो हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट वन के लिए O B J one dot brand equal to यहाँ पे ब्रांड देना पड़ेगा महिंद्रा, इस तरीके से। फिर यही लाइन को यहाँ से कॉपी करो और ऑब्जेक्ट टू के लिए भी यहाँ पे ऐसे पेस्ट करना पड़ेगा, इसको करेंगे ऑब्जेक्ट टू, ठीक है। अब प्रिंट करना होगा तो यहाँ पे system dot out dot print L N, यार कॉपी करना बार बार सही नहीं लगता है, थोड़ा सा ऐसे स्पेस देने के बाद यहाँ पे लिखेंगे O B J one dot brand, ठीक है। इस तरीके से हमें प्रिंट करना होगा। और फिर इसी चीज़ को कॉपी कर लो और यहाँ पे पेस्ट करो और इसके लिए इस तरीके से। तो हर बार हमें महिंद्रा मतलब ब्रांड को इनिशियलाइज करना पड़ रहा है ऑब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट। यहाँ पे मैंने इनिशियलाइज किया ऑब्जेक्ट वन के लिए, यहाँ पे मैंने इनिशियलाइज किया ऑब्जेक्ट टू के लिए, ये देखो ग्रे आउट किया है मैंने, और यहाँ पे ग्रे आउट किया है ऑब्जेक्ट वन के लिए। इसको सेव करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो हमारा आउटपुट तो आएगा, प्रोग्राम भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। ये देखो ब्रांड आ रहा है महिंद्रा, और यहाँ पे भी ब्रांड नेम आ रहा है महिंद्रा, थार के लिए भी आ रहा है, स्कॉर्पियो के लिए भी आ रहा है। लेकिन ये कर क्या रहा है, जब हम मुझे समझ में आ रहा है कि ये ब्रांड है, सेम है ऑब्जेक्ट के लिए, कितना भी मैन्युफैक्चरिंग गाड़ी कर ले महिंद्रा कंपनी, ब्रांड नेम नहीं बदल सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे कि ब्रांड नेम को स्टैटिक डिक्लेयर कर देंगे, इसको स्टैटिक डिक्लेयर कर देंगे ताकि वो सारे ऑब्जेक्ट के लिए सेम हो जाए।
तो ये बार बार हमें इनिशियलाइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इसको हम लोग डिलीट कर देंगे। ये देखो मैंने जो ग्रे आउट किया है, ये जो मैंने ग्रे आउट किया है इसको डिलीट कर देंगे। ऑब्जेक्ट टू के लिए इनिशियलाइज किया था। अब क्या करेंगे, हम लोग डायरेक्ट एक्सेस करेंगे। एक्सेस जो हमने किया था पहले प्रिंट करने के लिए, उसी तरीके से एक्सेस करेंगे। देखते हैं आउटपुट आ रहा है कि नहीं। ये देखो कंपाइल हो गया और आउटपुट भी आएगा। सेकेंड, बट आउटपुट सॉरी यार, जावा महिंद्रा, ये आउटपुट आ रहा है। नल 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 क्यों आ रहा है? क्योंकि हम लोगों ने वैल्यू यहाँ पे इनिशियलाइज नहीं किया है। तो यहाँ पे लिख देंगे महिंद्रा। अब ये ग्लोबल हो गया, क्लास लेवल पे इनिशियलाइज हो गया। और सबसे पहले अभी जे जो नल दे रहा था वो जेवीएम इनिशियलाइज कर दिया था खुद से, लेकिन अब हम लोग एक्सप्लिसिटली इनिशियलाइज किया है यहाँ पे महिंद्रा, तो अब ये सारे ऑब्जेक्ट के लिए महिंद्रा हो जाएगा ऑटोमेटिक। यहाँ पे देखो ऑब्जेक्ट वन के लिए मैंने इनिशियलाइज नहीं किया है, ना ही ऑब्जेक्ट टू के लिए किया है, बट प्रिंट दोनों के लिए कर रहे हैं। ये देखो लास्ट लाइन में जो ये प्रिंट हो रहा है, ऑब्जेक्ट वन के लिए ब्रांड प्रिंट हो रहा है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट टू के लिए प्रिंट आउट हो रहा है। सेव करेंगे, देखेंगे आउटपुट, तो ये हमारा, ये देखो महिंद्रा और महिंद्रा आ रहा है। बट अभी भी हमारे प्रोग्राम में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन का ज़रूरत है। हम लोग तो ये समझ गए कि अगर इस तरीके का अगर वैल्यू सेम हो रहा है ऑब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट, तो उस वेरिएबल को हम लोग को स्टैटिक डिक्लेयर करना है। बट अब जब एक्सेस करने का बात आता है तो हम लोग यहाँ पे देखो कि आप ऑब्जेक्ट के रेफरेंस से हम लोग एक्सेस कर रहे हैं, बट ये एक अच्छा प्रैक्टिस नहीं है। इस वेरिएबल को ब्रांड जो है स्टैटिक है तो हम लोग क्लास नेम से एक्सेस करें। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट वन हटाएंगे और लिखेंगे महिंद्रा, और यहाँ से भी हटाएंगे और लिखेंगे महिंद्रा। ठीक है, सेव करेंगे, रन करेंगे, ये हमारा अभी भी आउटपुट आ रहा है। और मैंने एक चीज़ और बताया था, यही सबसे बेस्ट प्रैक्टिस है। ये हमारा नेम ऑफ क्लास से हम लोग स्टैटिक वेरिएबल को यूज़ करते हैं। लेकिन अगर, अगर नेम हटा देते हैं, डायरेक्ट एक्सेस करके देखते हैं हो रहा है कि नहीं। प्लस लिखते हैं, सेव करते हैं।
तो ये देखो महिंद्रा महिंद्रा, मतलब हम लोग डायरेक्ट भी एक्सेस कर सकते हैं विद इन द क्लास. तो स्टैटिक वेरिएबल एक ग्लोबल वेरिएबल भी कहा जाता है, क्लास लेवल पे होता है क्रिएट। जब भी ये क्लास लोड हुआ होगा उसी समय पे इसका वैल्यू इनिशियलाइज और सारे ऑब्जेक्ट के लिए शेयर कर दिया गया होगा। और एक चीज़ यहाँ पे देखो कि इसको हम लोग कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं विद इन द क्लास. तो सपोज करो हम लोग एक मेथड बनाते हैं इस क्लास के अंदर, जैसे पब्लिक वॉइड रनिंग, ठीक है, और यहाँ पे लिखते हैं system dot out dot print l n, और यहाँ पे लिखेंगे डायरेक्ट महिंद्रा को एक्सेस करेंगे, ठीक है। तो ब्रांड डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं, तो मैंने डायरेक्ट एक्सेस कर लिया। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे एक स्ट्रिंग प्रिंट करते हैं इस तरीके से, और यहाँ पे लिखेंगे सेव। यहाँ पे अब ऑब्जेक्ट वाइज इसको कॉल कर सकते हैं। सपोज करो कि हमें थार चलाना है, तो थार के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, डायरेक्ट नीचे इसके लिखेंगे system sorry O B J one dot running, call कर लेंगे उस मेथड को, सेव करेंगे, रन करेंगे प्रोग्राम को। ये देखो महिंद्रा रनिंग आ रहा है हमारा। वैसे ही अगर हमको स्कॉर्पियो को चलाना होगा, थोड़ा सा इसको स्पेस यहाँ पे देंगे ना, तो यहाँ पे देखो हमने ब्रांड यूज़ किया है, तो ब्रांड से इनिशियलाइज हो जा रहा है उसका वैल्यू, जो महिंद्रा आ रहा है उसका वैल्यू इनिशियलाइज हो रहा है, और उसके बाद रनिंग प्रिंट हो रहा है। <clears throat> सेव करके फिर से देखते हैं, तो ये देखो सही से आ रहा है महिंद्रा रनिंग। या यहाँ से हम लोग स्ट्रिंग भी भेज सकते थे कि थार रनिंग कर रहा है ऐसा कुछ, बट अभी ये सब हम लोग को समझना नहीं है। बस हम ये बताना चाह रहे थे, ये हम बताना चाह रहे थे कि ये जो मेथड एरिया है इसमें हम लोग डायरेक्ट एक्सेस कर रहे हैं इस स्टैटिक वेरिएबल को, और हम लोग क्लास के रेफरेंस से भी एक्सेस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोगों को लिखना होगा अगर महिंद्रा डॉट इस तरीके से, सेव।
ये देखो फिर भी एक्सेस हो रहा है। तो ओवरऑल कॉन्सेप्ट था कि स्टैटिक वेरिएबल को हम लोग ग्लोबली क्लास के अंदर कहीं भी यूज़ कर सकते हैं डायरेक्टली यूजिंग ऑब्जेक्ट रेफरेंस। तो ऑब्जेक्ट हमारा साथ में होना चाहिए और क्लास रेफरेंस तो हम लोग कहीं भी यूज़ कर सकते हैं क्लास के नेम के रेफरेंस से। तो इस तरीके से हम लोग स्टैटिक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, एक्सेस करते हैं। इस तरीके के जगह पे हम लोग स्टैटिक वेरिएबल यूज़ करते हैं ताकि वैल्यू सारे ऑब्जेक्ट के लिए जब सेम रहता है। एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे और है। अब देखो कि किसी एक ऑब्जेक्ट ने सपोज करो कि O B J one dot brand और ये चेंज कर दिया सुजुकी, ठीक है, इसने चेंज कर दिया ब्रांड। अब देखते हैं आउटपुट क्या आता है। तो देखो मैंने थार के लिए ब्रांड चेंज किया सुजुकी, ऑब्जेक्ट वन था, लेकिन यहाँ पे देखो स्कॉर्पियो का भी ब्रांड सुजुकी हो गया। क्यों? क्योंकि अगर हमारे पास ऑब्जेक्ट एक ही बन रहा था क्लास लेवल पे और किसी एक ऑब्जेक्ट ने उसका वैल्यू चेंज कर दिया तो सारे ऑब्जेक्ट को सेम वैल्यू शेयर किया जाएगा। तो यही इससे पता चलता है कि हमारे पास ऑब्जेक्ट जो बन रहा है, जो स्ट्रिंग का ऑब्जेक्ट बन रहा है, ये स्टैटिक वेरिएबल ब्रांड का, वो एक सिंगल बन रहा है और कोई ऑब्जेक्ट जाके उसको चेंज कर दे रहा है तो वो ही ऑब्जेक्ट स्ट्रिंग मतलब ब्रांड जो है वो सारे को सेम कर दिया जाएगा, सारे को, सारे ऑब्जेक्ट के लिए सेम सेंड सेम सेंड कर दिया जाएगा। तो यही था कॉन्सेप्ट स्टैटिक वेरिएबल का। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching.